जा।
नमस्कार नमस्कार। बहुत लोग उत्सुकता से आपके लिए वेट कर रहे हैं।
हाँ अर्नब जी नमस्कार, मैं आपको सुन पा रहा हूँ।
Thank you very much, thank you very much. Dharmendra Pradhan ji, मैं हिंदी में सवाल पूछूंगा ताकि हमारे Hindi channel Republic Bharat, Bangla channel Republic Bangla, Republic Kannada और Republic इंग्लिश में भी इसका सीधा प्रसारण हो। तो मैं आपसे 2-3 सवाल पूछना चाहूँगा। मैं चाहूँगा आप पूरी समय से हमें इस पर विस्तृत तौर से इसका जवाब दें ताकि जितने हमारे स्टूडेंट्स हैं इनको एक तरह से आश्वासन भी मिले और फ्यूचर प्लानिंग भी कर सके। पहला सवाल मेरा ये है कि हमने एक पोल चलाई थी dharmendra pradhan जी की, should the NEET exam be held again, यानी कि NEET exam क्या फिर से होनी चाहिए। 80 से ज़्यादा प्रतिशत लोगों ने कहा कि NEET exam को फिर से करवाइए। तो क्या सरकार इस ऑप्शन के लिए ओपन माइंडेड है?
अर्नब जी, मैं आपकी चैनल के माध्यम से देश की विद्यार्थियों को आश्वस्त करना चाहूँगा। सरकार विद्यार्थियों के हितों को सर्वोपरि देखती है। उनके लिए एक पारदर्शी व्यवस्था, हमारी प्रतिबद्धता उसी के साथ है। जो न्यायोचित होगा, जो जस्ट होगा, ये सारा विषय सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में भी है। कुछ विषय विसंगति की ध्यान में भी आई है, कुछ विषय कोर्ट की माध्यम से समाधान हुई है। एक जगह की विषय अभी भी कुछ अनुसंधान, कुछ इंक्वायरी की दायरे में है। कुछ भी चीज़ हम ऐसे नहीं करेंगे जो देश के विद्यार्थियों के हितों को नुकसान करेगा।
नहीं, मगर are you open to having NEET exam again? क्या आप खुले दिमाग से इस ऑप्शन को देख सकते हैं और कंसिडर कर सकते हैं dharmendra pradhan जी?
मैं विनम्रता के साथ कहूँगा अर्नब जी, हम विद्यार्थियों के हितों को सर्वोपरि रखेंगे।
क्या आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले के लिए वेट करेंगे? 8 तारीख को सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, मगर मंत्री जी अगर 8 तारीख तक सरकार रुके तब तक काउंसलिंग हो जाएगी, कॉलेजेस अलॉट हो जाएंगे, और जितने छात्र हैं जो कह रहे हैं कि हमें इस बार जस्टिस नहीं मिली है, है ना, उनका क्या होगा?
देखिए अर्नब जी, चीज़ों को धैर्य के साथ सामना करना पड़ेगा। सरकार सभी के लिए है, पक्ष हो विपक्ष हो, सभी को सुनना। अभी प्रजातंत्र में सुनना ही सबसे बड़ा बात होती है। और आजकल विद्यार्थियों के मन की स्थिति को मैं एक पेरेंट्स के नाते भी समझता हूँ। मैं आज शिक्षा विभाग के दायित्व में हूँ। मेरा दायित्व है सभी पक्षों को सुनना, न्यायोचित जो उचित होगा, जो न्यायसंगत होगा, जो जस्ट होगा, उसी को करना।
मैं जैसे आपको एक
और उसके ऊपर कोर्ट का भी एक नज़र है, आपका भी नज़र है।
नहीं, कोर्ट की नज़र से ज़्यादा मुझे सरकार की नज़र पर मैं सवाल पूछना चाहता हूं, क्योंकि चुना तो सरकार ने है, सरकार को है लोगों ने, लोगों ने कोर्ट को नहीं चुना है, कोर्ट की अपनी मर्यादा है, मगर सरकार की भी अपनी जिम्मेदारी है। तो आप सरकार की जिम्मेदारी क्या होगी इसमें? अगर हाई लेवल कमेटी हो dharmendra pradhan जी, बहुत समय चला जाएगा।
मैं नहीं, अर्नब जी उसमें कंफ्यूज ना करें। हाई लेवल कमेटी है। इस सारे घटनाक्रम में एनटीए जो देश की करोड़ों बच्चों की परीक्षा हर एक साल कराती है, उसकी फंक्शनिंग के ऊपर कुछ बुनियादी प्रश्न आए हैं। आखिर परीक्षा तो किसी को करानी पड़ेगी, परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड होगा या पेन एंड पेपर में होगा। इस सारे करते हुए जो अनुभव आए हैं, पिछले साल 1 करोड़ 30 लाख बच्चे परीक्षा दिए हैं, अब तक इस बार 80 लाख बच्चे परीक्षा दिए हैं। इस सारे परीक्षा व्यवस्था में एनटीए की कंडक्ट के बारे में कुछ विषय इस बार स्पष्टता के साथ आई है। और आज डेमोक्रेटिक कंट्री में चीज़ों को बदलते रहना पड़ता है, लोगों को आगे प्रोग्रेसिव तरीके से जाना पड़ता है, और इसीलिए एक एम्पावर्ड कमेटी बनेगा जो एनटीए की फंक्शनिंग के बारे में ग्लोबल व्यू प्रैक्टिसेस क्या है उसके ऊपर एक्सपर्ट्स के एक व्यू आएगा। बाकी रहा विद्यार्थियों की परीक्षा के बारे में प्रमाण आधारित, तथ्य आधारित जो विषय हमारे सामने आ रहा है, देश की विद्यार्थियों को हितों में हम कुछ भी कठोर कदम उठाने में कोई पीछे नहीं रहेंगे और हम विद्यार्थियों के हितों के लिए प्रतिबद्ध हैं और विद्यार्थी हमारी सर्वोपरि है।
पर dharmendra pradhan जी, बड़ा मुद्दा क्या है? पेपर लीक का मुद्दा या ग्रेस मार्क्स का मुद्दा?
देखिए, ग्रेस मार्क की मुद्दा पहले आई थी, उसकी कोर्ट की निगरानी में सरकार ने, एनटीए ने कुछ सुझाव दिया, कोर्ट ने भी उसको एंड्रोस किया, वो समाधान हो गया है। बाकी एक जगह की विसंगति अनमोलिश के बारे में बात है, एक जगह की आई है, वहाँ की पुलिस यानी बिहार की पुलिस, उसकी इकोनॉमिक ऑफेंस विंग और भारत सरकार के लोगों की निरंतर संपर्क में है। जो इंक्वायरी वगैरह चल रही है वो एक लॉजिकल एंड तक 1-2 दिनों में पहुंच जाएगी, वो भी स्पष्ट हो जाएगी।